Hello friend, welcome to our channel Dev Technical. तो इस वीडियो में हम जानेंगे फ्रेंड SSC JE अर्थात staff selection commission junior engineer. तो इस वीडियो में SSC JE की पूरी जानकारी लेंगे फ्रेंड, जैसे कि SSC JE exam, SSC JE salary, SSC JE allowance अर्थात कौन कौन इसमें बेनिफिट होता है SSC JE का, जॉब प्रोफाइल और Promotion, डिपार्टमेंट कौन कौन से है SSC JE में फ्रेंड, SSC JE का सिलेबस जानेंगे फ्रेंड, कौन कौन से पेपर और SSC JE का Selection Prosess, पूरी जानकारी एक वीडियो में। तो फ्रेंड एंड तक बने रहे और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और यूजफुल हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करो। तो वीडियो को शुरू करते हैं friend. SSC JE full details, staff selection commission junior engineer, SSC staff selection commission conduct SSC exam अर्थात फ्रेंड एसएससी इसका एग्जाम को कंडक्ट कराता फ्रेंड, कंडक्ट कराता यह फ्रेंड हर साल एवरी ईयर्स कराया जाता फ्रेंड। यह क्योंकि यह सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है फ्रेंड और इसमें पोस्ट और डिपार्टमेंट बहुत ही अच्छा अच्छा पोस्ट है फ्रेंड। और इसमें वैकेंसी की बात की जाए फ्रेंड, हर साल यह लगभग 1600 प्लस वैकेंसी या उससे लगभग आसपास ही वैकेंसी हर साल प्रोवाइड करता है। यह आरआरबी जेई से अलग डिफरेंट है फ्रेंड, क्योंकि रेलवे एक दो साल भी गैप कर सकता है फ्रेंड, लेकिन यह हर साल इतना पोस्ट आपको प्रोवाइड करेगा फ्रेंड। और ये बता दें फ्रेंड, जितने भी है या पोस्ट, इसमें ग्रुप बी का पोस्ट आता है फ्रेंड, तो इसमें अच्छा Salary और अच्छा आ, शानदार जॉब होता है फ्रेंड। और बता दूं फ्रेंड, इसमें आप इंजीनियरिंग क्षेत्र के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड, जैसे कि बी बीटेक या जो तीन साल में Diploma कोर्स किया हो इंजीनियरिंग में, वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड। और जैसे बारहवीं के बाद स्टूडेंट नहीं कर सकते फ्रेंड, ना कि ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट नहीं कर सकते फ्रेंड। तो इसमें यह अच्छा बेनिफिट होता है फ्रेंड। और इसमें कटअप भी कम, क्योंकि इसमें जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट वह भी अप्लाई कर सकते हैं, बाकी कोई अप्लाई नहीं कर सकता फ्रेंड। अब बात आती है फ्रेंड SSC JE का Salary कितना मिलता है फ्रेंड आपको जॉब लगने के बाद। तो बता दूं फ्रेंड, पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार के बीच आपको मिलता है friend of pay matrix of seven pay central pay pay commission के तहत फ्रेंड। तो बेसिक पे पे आपको मिलेगा फ्रेंड पैंतीस हज़ार चार सौ पर मंथ मिलेगा। इसमें कुछ अलाउंस मिलता है फ्रेंड, अर्थात कौन कौन से बेनिफिट मिलता है, जैसे dryness allowance, house rent allowance, house rent allowance and friend अलग अलग जगह में अलग अलग मिलते हैं। जैसे कई जगह में आपको स्थान प्लेस के आधार पर आपको अलाउंस मिलेगा फ्रेंड। और ड्राइविंग अलाउंस मिलेगा, जैसे कि यात्रा के क्षेत्र में कहीं भी जा रहे हैं उसके लिए भी अलाउंस आपको दिया जाएगा फ्रेंड, क्योंकि और डॉक्टर मेडिकल के क्षेत्र में भी अलाउंस दिया जाता है। ग्रॉस Salary की बात की जाए तो फ्रेंड यहाँ पर छियालीस हज़ार टू बावन हज़ार पर मंथ मिलता है फ्रेंड। और कुछ यहाँ पर एनपीएस के तहत आपको टैक्स के रूप में चार हज़ार कटता है फ्रेंड, जो आपको जॉब में आपको निकलने के बाद आपको यह पेमेंट आपको बैंक में आपके खाते में जमा होता रहता है फ्रेंड, आपको यह दे दिया जाता है फ्रेंड।
और इन हैंड Salary की बात की जाए फ्रेंड तो यहाँ पर आपको चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार पर मंथ मिलेगा ही फ्रेंड। बात आती है friend job profile, SSC JE का जॉब प्रोफाइल। तो इसमें अगर फ्रेंड या किस पर डिपेंड करता है पूरा पूरा बता देता हूँ फ्रेंड। ये आपके क्वालिफिकेशन पर डिपेंड करता है कि आप किस क्षेत्र में आप किए हो उसके क्षेत्र पर आपको जॉब प्रोफाइल मिलेगा फ्रेंड। जैसे मैकेनिकल के तो मैकेनिकल में अलग अलग मिलेगा, आप सिविल को तो सिविल में, इलेक्ट्रिकल को तो इलेक्ट्रिकल के क्षेत्र में मिलेगा फ्रेंड। जिसमें कि ये मैं एक बता देता हूँ सुपरविजन वर्क, अर्थात ये एक ऐसा पोस्ट है फ्रेंड और, और मतलब प्लेइंग अकाउंट्स आदि क्षेत्र में है। तो इसके लिए समझने के लिए फ्रेंड आप ले, एक ले एग्जाम्पल ले लेता हूँ बी आर ओ अर्थात बोर्ड रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो फ्रेंड इसमें क्या कार्य करता है, ये लोग बॉर्डर के क्षेत्र में रोड बनाती है, काम होता है। जैसे सिंचाई के क्षेत्र में है, जैसे वाटर वाला तो वाटर के क्षेत्र में कार्य करता है। और जैसे पावर रिसर्च है तो पावर के बारे में आपको अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग होता है फ्रेंड। अब बात आती है फ्रेंड Promotion. तो Promotion के फ्रेंड मैं बता देता हूँ, इसमें जॉब Promotion बहुत ही स्लो होता है फ्रेंड, अर्थात यह इसका नेगेटिव पॉइंट भी माना जा सकता है फ्रेंड, क्योंकि इसमें Promotion बहुत ही स्लो होता है फ्रेंड। कम से कम बारह से दस से बारह उसके बाद आपका पहला Promotion होगा फ्रेंड, और आप बनोगे सीनियर सेक्शन इंजीनियर। उसके बाद आप फाइनली बनोगे फ्रेंड एग्जीक्यूटिव इंजीनियर। इसमें लिए आपको एक एग्जाम डिपार्टमेंट एग्जाम देना पड़ता है फ्रेंड, जिससे आपको चार से पाँच साल में आप Promotion भी हो, हो सकता है फ्रेंड। एज लिमिट की बात कीजिए फ्रेंड तो upper age limit friend S C S T को पाँच ईयर्स होता है फ्रेंड, ओ बी सी के लिए तीन ईयर्स होता है फ्रेंड, और पी डब्ल्यू डी के लिए जैसे दस, तेरह और पंद्रह अलग अलग आपको क्षेत्र के लिए अलग अलग होता है फ्रेंड। और एक्स्ट्रा सर्विस के लिए फ्रेंड तीन ईयर्स का आपको एज लिमिट होता है फ्रेंड। बात आती है फ्रेंड SSC JE में कौन कौन से डिपार्टमेंट है, तो उसके फ्रेंड मैं आठ डिपार्टमेंट इसमें टोटल मैं बता देता हूँ फ्रेंड। पहला आती है सी डब्ल्यू सी अर्थात सेंट्रल वाटर कमीशन, उसके बाद आती है सी पी डब्ल्यू डी अर्थात सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, चौथा नंबर पे आती है, तीसरे नंबर पे आती है फ्रेंड एम ई एस अर्थात मिलिट्री इंजीनियर सर्विस, चौथा नंबर पे आती है फ्रेंड फरक्का बैराज प्रोजेक्ट, और पांचवें नंबर पे आती है friend B R O border road organisation, और छठे नंबर की बात आती है friend centre water and power research injection, और सातवें नंबर पे आती है friend directorate of quality assurance, और आठवें नंबर की बात आती है फ्रेंड एन टी आर ओ अर्थात नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसमें डिपार्टमेंट है फ्रेंड जो SSC JE के में आठ प्रकार के डिपार्टमेंट, ये सब कंटिन्यू फ्रेंड जो अपने अलग अलग क्वालिफिकेशन पर अलग अलग यह जॉब अलग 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 क्षेत्र के लिए फिर लगा सकता है। जैसे मैकेनिकल के लिए मैकेनिकल के लिए अलग रहेगा, इलेक्ट्रिकल के लिए अलग और, और सिविल के लिए अलग रहेगा फ्रेंड। अब बात करते हैं फ्रेंड Selection Prosess. तो इसके Selection Prosess के लिए पहला आते हैं फ्रेंड पेपर वन और पेपर टू। उसके बाद दोनों को क्लियर हो जाने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। तो फ्रेंड तो फ्रेंड पेपर वन आपको ऑब्जेक्टिव वाइज कंप्यूटर बेस होता है फ्रेंड, जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होता है फ्रेंड। और दूसरे आता दूसरा पेपर होता है सब्जेक्टिव वाइज होता है फ्रेंड, जिसमें एक जिस क्षेत्र में टेक्निकल में हो वो क्षेत्र में आपको लिखना पड़ता है सब्जेक्टिव फ्रेंड। कि फ्रेंड आप जैसे मैकेनिकल के ब्रांच में हो तो मैकेनिकल के, सिविल के हो तो सिविल के आप बारे में आपको सब्जेक्टिव लिखना होगा फ्रेंड। और आप जैसे कि इलेक्ट्रिकल को तो इलेक्ट्रिकल के बारे में आपको लिखना पड़ेगा। वो बता देता हूँ फ्रेंड कि पेपर वन और पेपर टू कैसा, तो पेपर वन आपको प्री के जैसा होता है और पेपर टू मेंस के जैसा होता है फ्रेंड, सेम वैसे ही आपको होता है फ्रेंड। फ्रेंड इसके सिलेबस के बारे में फ्रेंड, तो पहले हम पेपर वन का सिलेबस को जान लेते हैं, उसके बाद पेपर टू का सिलेबस को हम जानेंगे फ्रेंड। तो पहला एग्जाम फ्रेंड पेपर वन का यह ऑब्जेक्टिव टाइप से होता है फ्रेंड। तो mode of exam computer based examination होता है फ्रेंड। तो ये इसमें दो घंटे का आपको टाइम दिया जाता है फ्रेंड, तो आपको टाइम में ध्यान रखते हुए आपको पेपर बनाना फ्रेंड। तो इसके लिए जैसे सब्जेक्ट के रूप में इसके जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसमें क्या होता है फ्रेंड, पचास मार्क्स का पचास क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड। और जनरल अवेयरनेस का फ्रेंड पचास मार्क्स का पचास क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड। और जब पार्ट ए पार्ट बी तीसरा नंबर आता है, part A part B part B, तो इसमें जनरल इंजीनियरिंग रहता है फ्रेंड। तो आप जैसे सिविल के Student हो तो सिविल के लिए इलेक्ट्रिकल को इलेक्ट्रिकल तो सौ नंबर का सौ क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड, आपके आपका ब्रांच ऊपर है ये। यह पेपर फ्रेंड आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको प्रोवाइड होता है फ्रेंड। तो आप हिंदी के तो हिंदी में लिख सकते हो, इंग्लिश को तो इसमें कोई टेंशन नहीं होता है फ्रेंड। और बात आती है फ्रेंड पेपर वन आपको कंप्लीट होने के बाद आपको पेपर टू के लिए नोटिफिकेशन या आपको जानकारी दे दिया जाता है फ्रेंड। आप पेपर भी को आपको कटअप को क्लियर करने के बाद पेपर का आप बात की जाती है फ्रेंड इसकी सिलेबस को, तो पहले बात फ्रेंड तो यह रिटर्न एग्जाम आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप का या सब्जेक्टिव टाइप का लिखना पड़ता है फ्रेंड। इसमें भी आपको दो घंटा का टाइम दिया जाएगा और आपको इस पेपर को ध्यान देना भी, आपको भी इसमें भी सेम हिंदी या इंग्लिश दोनों में आपको देंगे, आप दोनों में ही लिख सकते हैं फ्रेंड। लेकिन एक बात इसमें ध्यान रखने योग्य है कि आप अगर हिंदी में लिख रहे हो तो पूरा पेपर हिंदी में सॉल्व करना, इंग्लिश में लिख रहे हो तो पूरा पेपर इंग्लिश में सॉल्व करना, आप चाहे कोई भी करो लेकिन आपका एक ही मतलब मीडियम में लिखना है फ्रेंड। कौन सा वाला, सब्जेक्टिव वाला फ्रेंड। तो इसमें सिलेबस की बात की जाए दो घंटे का टाइम होता है और एक सौ बता एक सौ बीस मिनट। तो इसमें पार्ट वन ए बी तीन, तो अपन अपन इंजीनियरिंग क्षेत्र जैसे जनरल इंजीनियरिंग सिविल के है तो सिविल के Student लिख सकते हो उसको, सिविल के, और मैकेनिकल के तो मैकेनिकल के, और इलेक्ट्रिकल के तो आप इलेक्ट्रिकल को, इसमें सब्जेक्टिव वाइज होता है फ्रेंड। और बता दूं फ्रेंड पेपर वन में आपको निगेटिव मार्किंग होता है फ्रेंड, या जीरो पॉइंट टू फाइव का निगेटिव मार्किंग होता है फ्रेंड। आप इस पर ध्यान में रखते हुए पेपर बनाना फ्रेंड। बात आती है फ्रेंड क्वालिफाइंग, तो minimum qualifying mark in paper one and paper two. तो पेपर वन और पेपर टू के बाद आपको you are के लिए तीस परसेंट आपको होता है फ्रेंड क्वालिफाइंग, और ओबीसी और ई डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस परसेंट और अदर के लिए बीस परसेंट होता है फ्रेंड। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है फ्रेंड। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको जॉब प्रोवाइड कर देता है फ्रेंड। उसके बाद एक क्षेत्र बस में मेडिकल के और फिजिकल ट्रेनिंग लिया जाता है फ्रेंड। कौन से, बी आर ओ अर्थात बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के लिए बस टेस्ट होता है फ्रेंड, बाकी में नहीं होता फ्रेंड। फ्रेंड वीडियो अच्छे लगे तो please like share and subscribe कीजिएगा। और बता दूं फ्रेंड मेरे मैं, मेरे चैनल में मैं SSC JE और आरबी जैसे एनटीपीसी आदि का मेरे लिए मैं एक रीजनिंग का क्वेश्चन आप मैं अपने वीडियो में डालता हूँ फ्रेंड, तो आप एक बार चेक कर लीजिए कैसे कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है।